नमस्कार, आप देख रहे हैं राजीव टाइम्स, आपके साथ मैं हूं आराधना नामदेव। बात करते हैं इंदौर में बढ़ते अपराध की। इंदौर में अपराध की बढ़ती घटनाओं ने पुलिस और प्रशासन के लिए चुनौती खड़ी कर दी है। अपराधियों द्वारा सोशल मीडिया का इस्तेमाल अपराधों को अंजाम देने और डर फैलाने के लिए किया जा रहा है। अब पुलिस ने इस पर सख्ती से नजर रखने की योजना बनाई है। इंदौर पुलिस कमिश्नर के निर्देश पर चारों जोन के डीसीपी ने अपराध नियंत्रण के लिए विशेष रणनीति तैयार की है। आइए जानते हैं इंदौर पुलिस की इस खास कार्रवाई की पूरी रिपोर्ट सिर्फ राजीव टाइम्स पर। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे इंस्टाग्राम और स्नैपचैट पर बदमाशों की बढ़ती सक्रियता का एक प्रेजेंटेशन इंदौर के जोन एक के डीसीपी विनोद कुमार मीणा द्वारा तैयार किया गया है। इसमें बताया गया है कि किस तरह से अपराधी सोशल मीडिया पर अपनी दबंगई दिखाने और भय का माहौल बनाने के लिए अपराधों से जुड़े वीडियो और तस्वीरें पोस्ट करते हैं। इंदौर पुलिस ने हाल ही के दिनों में देखा कि अपराधी न केवल अपराध करने से पहले सोशल मीडिया पर अपनी योजनाओं के संकेत देते हैं, बल्कि अपराध के बाद अपनी गतिविधियों को वीडियो या तस्वीरों के जरिए वायरल करते हैं। ये पोस्ट न केवल अपराधियों की हिम्मत को बढ़ाती है, बल्कि आम जनता में डर का माहौल भी बनाती है। डीसीपी विनोद कुमार मीणा ने अपने प्रेजेंटेशन में बताया कि कुछ अपराधी अपनी ताकत का प्रदर्शन करने और विरोधियों को डराने के लिए सोशल मीडिया पर हथियारों के साथ तस्वीरें पोस्ट करते हैं। इनमें से कई वीडियो बर्थडे गैंग या अन्य अपराधी गुटों द्वारा बनाए गए हैं। पुलिस अब सोशल मीडिया पर ऐसे आपराधिक तत्वों पर सख्त नजर रखने के लिए एक विशेष टीम गठित कर रही है। इस टीम का मुख्य कार्य होगा लिस्टेड अपराधियों की गतिविधियों पर नजर रखना। पुलिस यह देखेगी कि कौन-कौन से अपराधी सोशल मीडिया पर एक्टिव हैं और क्या पोस्ट कर रहे हैं। सोशल मीडिया पर हथियारों के साथ तस्वीरें या वीडियो अपलोड करने वाले लोगों को चिन्हित कर उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। कई बदमाश बर्थडे गैंग बनाकर अपने जन्मदिन या अन्य मौकों पर अपराध से जुड़े वीडियो वायरल करते हैं। ऐसे गैंग के सदस्यों की पहचान कर कार्रवाई की जाएगी। अपराधियों की फ्रेंड लिस्ट में कौन-कौन लोग जुड़े हुए हैं, उनकी भी जांच की जाएगी। अगर इनमें कोई व्यक्ति संदिग्ध गतिविधियों में लिप्त पाया गया तो उस पर भी कार्रवाई होगी।
देखिए, जैसे कि तो सोशल मीडिया का यूसेज अगर आप देखेंगे तो पूरे देश भर में यूसेज काफ़ी बड़ा है। इंटरनेट यूज़र्स काफ़ी ज़्यादा बढ़े हैं। ऐसे में उनके जो सोशल मीडिया के पॉजिटिव्स हैं, नेगेटिव्स हैं, वो भी सामने निकल के आ रहे हैं। तो हमारे द्वारा सोशल मीडिया मॉनिटरिंग करने का उद्देश्य सिर्फ इतना ही है कि भाई जो सोशल मीडिया के पॉजिटिव हैं, जो नेगेटिव्स हैं खास करके, जैसे कि जो भी क्रिमिनल एक्टिविटीज़ का प्रचार प्रसार करना और लोगों को मोटिवेट करना क्रिमिनल एक्टिविटी में आने के लिए, तो और किसी भी प्रकार के क्रिमिनल एलिमेंट्स हो गए जैसे कि एनडीपीएस हो गया, नशा हो गया, चाकूबाजी हो गई, गन कल्चर हो गया, इनको बढ़ावा देने के संबंधित पोस्ट डालते हैं तो ऐसे लोगों पे कार्रवाई की जाए। तो हमारे द्वारा जब भी किसी आरोपी को राउंड अप किया जाता है किसी भी अपराध के सिलसिले में, तो उसकी सबसे पहले सोशल मीडिया प्रोफाइलिंग की जा रही है, जिसके तहत हमारे द्वारा उसकी सोशल मीडिया पे आईडी को चेक किया जाता है कि वो इस प्रकार के क्रिमिनल एक्टिविटी में संलिप्त तो नहीं है, कहीं उसके द्वारा ऐसे वो वीडियो पोस्ट तो नहीं शेयर किए जा रहे हैं जिससे जो और उसके फॉलोअर्स हैं वो क्रिमिनल एक्टिविटीज़ करने के लिए मजबूर हो रहे हैं या आकर्षित हो रहे हैं। तो इस प्रकार संपूर्ण तरीके से हमारे द्वारा अपराधियों की सोशल मीडिया मॉनिटरिंग भी अब की जा रही है।
इंदौर पुलिस अब इंस्टाग्राम और स्नैपचैट जैसे लोकप्रिय सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर विशेष रूप से फोकस कर रही है। ये प्लेटफॉर्म बदमाशों के बीच काफी लोकप्रिय है। अपराधियों की गतिविधियों पर नजर रखने के लिए पुलिस ने इन प्लेटफॉर्म्स से सहयोग की योजना बनाई है। पुलिस की इस सख्त योजना से अब सोशल मीडिया पर आम लोग भी सतर्क हो जाएँगे। यदि कोई व्यक्ति किसी अपराधी या बदमाश के साथ सोशल मीडिया पर दोस्ती करता है तो पुलिस उसकी भी जांच कर सकती है। अपराधियों से जुड़ी पोस्ट को लाइक, शेयर या फॉलो करने वालों पर भी कार्रवाई की जाएगी। इंदौर पुलिस कमिश्नर ने स्पष्ट किया है कि सोशल मीडिया पर कोई भी व्यक्ति अगर अपराधियों की गतिविधियों को बढ़ावा देता है या उनके साथ जुड़े हुए लोगों के संपर्क में आता है तो उसे बख्शा नहीं जाएगा। पुलिस का उद्देश्य न केवल अपराधियों को रोकना है बल्कि उन लोगों को भी जागरूक करना है जो अनजाने में अपराधियों का समर्थन कर रहे हैं। पुलिस की यह योजना फिलहाल लागू होने की प्रक्रिया में है। आने वाले दिनों में सोशल मीडिया पर अपराधियों की गतिविधियों को नियंत्रण करने के लिए यह एक बड़ा कदम साबित हो सकता है। सोशल मीडिया के बढ़ते इस्तेमाल के साथ अपराधियों ने इसे अपने खौफ और दबदबे को कायम रखने का जरिया बना लिया है। इंदौर पुलिस की यह नई रणनीति अपराध पर नियंत्रण के साथ-साथ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर भी शांति और सुरक्षा सुनिश्चित करेगी। अब यह देखना होगा कि इस पहल से अपराध के ग्राफ में कितनी कमी आती है। लगातार ऐसी ही रोचक खबरों के लिए देखते रहिए राजीव टाइम्स। नमस्कार।